रामपुर की सियासी सत्ता से भारतीय जनता पार्टी ने आजम खान को उखाड़ फेंका। जी हां, आजम खान की जो विरासती जीत चली आ रही थी लगातार, उनको अच्छा खासा समर्थन लोकसभा और विधानसभा चुनाव में जीत मिल रही थी। इस साल हुए लोकसभा और विधानसभा चुनाव दोनों ही बीजेपी के पक्ष में गए। सबसे बड़ी हार हुई सपा पार्टी की। हम आजम खान को जिम्मेदार नहीं ठहराएंगे। जितनी ज्यादा मेहनत मैनपुरी सीट पर डिंपल के समर्थन में अखिलेश यादव ने, शिवपाल यादव ने, आदित्य यादव ने और परिवार के हर एक सदस्य ने की, अगर उतनी ही मेहनत, उतना ही जोर यहां पर रामपुर में लगाया गया होता तो शायद रामपुर भी बच जाता। क्योंकि प्रशासन के खिलाफ मैनपुरी में आवाज उठाई तो उसका निष्कर्ष देखने को मिला कि लोगों ने आवाज सुनी और 2 लाख से ज्यादा मतों से डिंपल को जिताया। लेकिन रामपुर में क्या हुआ? रामपुर में अखिलेश ने बस कुछ बयान दिए लेकिन वहां पर नजर नहीं आए, रामपुर की जनता के बीच ज्यादा एक्टिव नहीं हुए। तो ये सारी जो दुश्मनियां थी, ये सारी जो नाराजगी थी पहले से ही थी। नेता प्रतिपक्ष का पद चाहते थे या अपने परिवार में से किसी एक को विधानसभा या लोकसभा में रामपुर से खड़ा होते देखना चाहते थे। और दोनों ही तरफ देखे तो आसिम रजा को खड़ा किया गया था और आसिम रजा दोनों में ही हार गए। लेकिन पहले भी हमने देखा था जब जेल से बाहर आए थे आजम खान तो उनको कांग्रेस पार्टी ये कहती नजर आ रही थी कि आपका स्वागत है, क्योंकि आप जैसा कद्दावर नेता जो बड़ा मुस्लिम समाज को यहां पर आगे बढ़ाता है, ऐसे नेताओं की हमें सख्त जरूरत रहती है। तो कांग्रेस पार्टी ने साफ उनके लिए अपने द्वार खोले थे। लेकिन सपा का ये धोखा था, क्योंकि कई लोगों ने दावा भी किया कि जानबूझकर अखिलेश यादव ने रामपुर का चुनाव हारने दिया, क्योंकि रामपुर आप रखे बीजेपी और मैनपुरी हमें दे दें, ये उनके बीच डील हुई थी, ऐसी बातें हो रही थी। लेकिन हम इन सब के बीच चर्चा यह है कि क्या कांग्रेस पार्टी की ओर रुख करेंगे आजम खान, क्या कांग्रेस पार्टी की ओर जाते नजर आएंगे आजम खान, क्योंकि यहां पर उनके लिए तो कुछ बचा नहीं। सपा पार्टी की तरफ से जो कुछ भी उनकी एक बड़ी नजदीकियां थी वो रामपुर और लोकसभा उपचुनाव हारते ही खत्म हो गई। अब लोकसभा उपचुनाव जो होंगे वो 2024 में होंगे, लोकसभा चुनाव जो होंगे, और रामपुर के जो चुनाव होंगे 5 साल बाद ही होंगे। ये बात सबको पता है क्योंकि 2022 में ही अभी विधानसभा चुनाव हुए थे। तो कयासों का बाजार इस बात को लेकर गर्म है कि क्या कांग्रेस पार्टी में एंट्री आजम खान की देखने को मिल सकती है, ये सबसे बड़ा सवाल जनता जानना चाहती है। तो इस पर यहाँ पर कहीं ना कहीं आजम खान ने साफ कहा था कि संन्यास लेने को तैयार हूं, लेकिन कांग्रेस पार्टी में कभी नहीं जाऊंगा या किसी और पार्टी में नहीं जाऊंगा। सपा मेरा गढ़ रहा, सपा मेरी पार्टी रही, इसने मेरे को एक पहचान दी और मैं इसी के साथ हमेशा बना रहूंगा। तो ये जवाब आया था जब कांग्रेस पार्टी पर झुकाव में यहाँ पर बातें निकलकर सामने आई थी। लेकिन अब देखा जा रहा है कि माहौल जो हो रहा है, माहौल जो बनना है वो सपा के खिलाफ यहाँ पर बनना है। जो आजम खान के मीडिया प्रवक्ता थे उन्होंने यहाँ पर बीच में हमने देखा था बीजेपी का हाथ थाम लिया था। तो क्या कोई और नेता यहाँ कांग्रेस की ओर जाएगा? क्या कांग्रेस से यहाँ पर तंजीन फातिमा या सिद्रा को टिकट दिया जा सकता है आने वाले चुनावों में? ये देखना भी अपने आप में दिलचस्प रहेगा। आपकी क्या राय है, क्या आजम खान के साथ रामपुर में धोखा किया अखिलेश यादव ने? अपने राय कमेंट सेक्शन में जोर रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।